हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है अमन सिंह और आज मैं इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं geyser और geyser के पॉइंट के बारे में कि geyser आपको कहां पे इंस्टॉल करवाना है या फिर कहां इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं यहां बात कर रहा हूं आपके बाथरूम के geyser की या फिर टॉयलेट के geyser की। अब यहाँ पे काफ़ी लोग ये कहते हैं या फिर ये करवाते हैं, कहते नहीं अधिकतर लोग यही करवाते हैं कि वो geyser को जो है, जैसे आपको geyser दिख रहा है तो ये क्या है, बाथरूम के अंदर ही आप मतलब किसी कोने पे इंस्टॉल करवा देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। अब काफ़ी लोग कहेंगे ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए, क्या रीज़न है भाई इसका? भाई geyser सिंपल सा भाई कभी कभार यूज होता है, लेकिन दोस्तों अधिकतर केस ऐसे होते हैं, ऐसे केस आपने शायद देखे भी होंगे कि आजकल देखो फिटिंग कौन सी चलती है आपकी पाइपों की, कोई लोहे की फिटिंग तो है नहीं, स्टील की कोई फिटिंग करवा नहीं पाता जल्दी भाई। पाँच सौ में शायद दो ही तीन चार लोग होते हैं जो स्टील की फिटिंग करवाते हैं। अधिकतर क्या है P V C, C P V C, PEX, यही सब पाइप यूज होते हैं। लेकिन सी पी वी सी मोस्टली क्या है, नाइन्टी नाइन्टी प्लस परसेंट लोग सी पी वी सी ही पाइप यूज करते हैं अपनी जो भी बाथरूम या पानी की जितनी फिटिंग होती है सब में, जब भी पानी के जितने पाइप होते हैं सब में सी पी वी सी। अब सी पी वी सी का ही पाइप आप geyser तक ले गए उसके इनपुट में, जहां से वो पानी आपकी टंकी का पानी उस geyser के अंदर जाएगा, स्टोर होगा। अब वो पानी आपके geyser के अंदर गया, पानी वहां गर्म हुआ उस geyser में। अब उस geyser से जब आउटपुट आता है, मतलब जो आपके बाथरूम के अंदर पानी आता है, तो उसमें भी पाइप कौन सा होता है, सी पी वी सी पाइप होता है। इस केस में कभी कभार क्या होता है कि आपका geyser खराब है या फिर geyser का ने पानी ज़्यादा गर्म कर दिया है, बहुत ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट का ऐसा हो गया कि स्टीम बनने लगी, तो उस केस में क्या है वो पाइप जो है धीरे धीरे गलने लगता है, जैसा कि आप यहाँ पे फोटो में देखें। बल्कि देखिए अच्छा खासा कंपनी का पाइप है, एस्ट्रल का पाइप है, और देखिए गल गया है, और ऐसा गला है कि देखिए इतना अंदर स्टीम बन गई है तो देखिए यहाँ से ऊपर से फट गया है। तो इस केस में क्या है, कभी कभार क्या होता है geyser खराब होने की वजह से या फिर कुछ और कारणों की वजह से इसमें पाइप में स्टीम बन जाती है या फिर पाइप ज़्यादा गर्म होता है, जिसकी वजह से ये पिघल जाता है या फिर फट जाता है। अगर ये पाइप फट गया सोचो, और ये geyser आपके बाथरूम के अंदर लगा हुआ है, मतलब ऊपर लगा हुआ है। अब मोस्टली क्या होता है कि ऊपर लगाते हैं कि टाइल तो भाई आठ फीट के हाइट तक लगा दिया लोगों ने मोस्टली, उसके ऊपर जो जगह बची वहां पे geyser लगा दिया। उसकी पूरी वायरिंग, मतलब उसकी जो पानी की सप्लाई है पूरी, वो तो आपके दीवार के अंदर से ही होके होके दीवार के अंदर से होते हुए आपके यहाँ आई है शावर या आपके टैप पे। तो अगर पाइप फटा तो क्या होगा, पूरी टाइल आप तोड़वाएंगे, पूरी आप चेक करवाएंगे लाइन कहाँ कहाँ से पाइप फटा। तो सोचिए आपके geyser से कोई दिक्कत हो गई, छोटी सी दिक्कत थी बल्कि ये, और ये दिक्कत बहुत बड़ी दिक्कत बन जाती है कि आपके बाथरूम की पूरी चीज़ें डिसबैलेंस हो जाती हैं, आपके बाथरूम की टाइल बेकार होगी, आप पूरे फिटिंग चेंज करवाएंगे, पूरी फिटिंग को एक बार चेक करवाएंगे कहाँ ऐसा तो नहीं खाली इसी यहाँ से पाइप फटा है, कहीं आगे तो नहीं फट गया है, पूरी चीज़ आप चेक करवाओगे। इसमें क्या बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग आपकी बढ़ जाती है। तो ऐसा ना हो, इस चीज़ से बचने के लिए आप अपने बाथरूम के अंदर geyser मत लगवाना। देखिए जगह नहीं है तो वो बात अलग है, और हाँ गैस का geyser लगवाना हो तो गैस का geyser लगवा सकते हो आप, ठीक है, क्योंकि आप उसमें टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हो आसानी से, और इसमें भी कर सकते हैं, लेकिन लोग करते नहीं क्योंकि हाइट पे लगा देते हैं लोग। और भाई पता है कि हाँ इतना लिमिटेड पानी गर्म होता है तो उसमें गर्म ज़्यादा गर्म कर लो क्या दिक्कत, कोई लोग भूल जाते हैं ऑन करके छोड़ दिया। लेकिन गैस geyser में क्या है, एक थोड़ा सेफ्टी ये होती है कि लोग उनको पता होता है कि गैस खराब हो जाएगी मेरी, तो जब वो नहाने आते हैं उसी उससे पहले वो ऑन करते हैं, और जब नहा के आते हैं तो उनको मन में होता है कि हाँ ये चीज़ बंद करनी है, क्योंकि क्या है गैस उनकी ख़राब हो रही है, क्योंकि उनको पता है कि हाँ गैस सिलेंडर मेरा जो गैस भरी है वो बेकार हो जाएगी। लेकिन बिजली के उसमें क्या है, जो ऑन है वो ऑन ही है, भूल जाते हैं लोग कि ऑफ भी करना है उसको। तो इस केस में क्या है, जब भी आप geyser लगवाएं तो geyser आपके बाथरूम के अंदर ना होके आप कोई बाथरूम के से बाहर करिए। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पर क्या है, ये एक कोर्टयार्ड है। कोर्टयार्ड मीन्स मतलब एक पीछे का बैकयार्ड कह लो, आंगन कह लो इसको, ये बड़ा सा एरिया है। अब यहाँ पे आप किसी भी दीवार को ले लें, इसमें क्या है, बाहर आपने geyser लगा लिया, अब मान लीजिए geyser ख़राब भी हुआ तो आपने यहीं पे चेंज कर दिया। कोई geyser में कोई ज़्यादा हीट ज़्यादा हीट की वजह से पानी ज़्यादा बॉइलिंग उस पर हो गया या फिर स्टीम बनने लगी, पाइप भी फट गया, तो पता है कि हाँ यहाँ से geyser है, अब मुश्किल से geyser से मुश्किल से एक या दो मीटर तक का पाइप बेकार हुआ हुआ, दीवार तोड़ी, आपने यहीं रिपेयरिंग किया, ख़त्म कर दिया। लेकिन बाथरूम में कोई छेड़खानी नहीं होगी आपकी, बाथरूम सेफ रहेगा। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप कभी भी इन फ्यूचर अभी कभी geyser लगाना हो तो बाथरूम के अंदर ना होके कोई ऐसी जगह चूज़ करना जो थोड़ा ओपन में हो, तो थोड़ा वैसी जगह हो जहाँ पे आराम से आप काम कर सकें। मान लो जो भी आउट आउटपुट होगा, जो geyser का जो पानी का आउटपुट होता है गर्म वाले का, तो एक दो मीटर की आसपास की जो रेंज होती है, मतलब geyser यहाँ लगा है, सोच के देखिए आप, geyser ये है, अब यहाँ से यहाँ तक पाइप जो आपका जा रहा है एक या दो मीटर की दूरी है, तो उतना ओपन रहे, तो कुछ भी दिक्कत होगी उसी में दिक्कत होगी, उसको आप आराम से रिपेयर कर लें, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।